पवन ऊर्जा, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पवन ऊर्जा के बारे में। देखिए, जब वायु गतिशील होती है तो उसमें गतिज ऊर्जा होती है और इसी गतिज ऊर्जा का प्रयोग करके एनर्जी उत्पन्न करना पवन ऊर्जा कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं गतिशील वायु से उत्पन्न की गई ऊर्जा को पवन ऊर्जा कहते हैं। चूँकि यह नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है और यह काफ़ी लाभदायक भी है। ठीक है, हम बात करते हैं पवन ऊर्जा बनाने के लिए हवादार जगहों पर पवन चक्की को लगाया जाता है, जिनके द्वारा वायु की गतिज ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। इस यांत्रिक ऊर्जा को जनित्र की मदद से विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है। तो ये काफ़ी अच्छी पहल है। इसकी सहायता से ज़्यादा मात्रा में एनर्जी को रिलीज किया जा सकता है और यह एनवायरनमेंट और इकोसिस्टम को भी प्रभावित नहीं करता है। चलिए हम लाभ की बात कर लेते हैं। सबसे पहला लाभ की बात कर लें, यह पूर्णतः पर्यावरण के अनुकूल है, यानी कि किसी भी तरह का पर्यावरण प्रदूषण इससे नहीं हो पाएगा। दूसरा बात कर लें, यह कभी समाप्त नहीं होने वाली है, चूँकि यह क्या है, हवा तो रेगुलर चलेगी, जहाँ पर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होगा वहाँ पर अगल बगल से हवाएं भरने के लिए उनको आएंगी ही आएंगी। तो जब वायु गति हो करेगा तो हवा बहेगी, है ना, और इसी से एनर्जी उत्पन्न किया जा सकता है। तो यह कभी समाप्त नहीं होने वाली है। उसके बाद बात करें तीसरा कि इसका परिचालन क्या है, सुरक्षित है। ठीक है, अब देखिए पवन ऊर्जा से रिलेटेड कुछ नोट्स याद कर लें, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव टाइप में इससे पूछे जाते हैं। जैसे पवन ऊर्जा के उत्पादन के लिए पवन की चाल कितनी होनी चाहिए, तो पवन ऊर्जा के लिए पवन की चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटे का होना चाहिए, ताकि टरबाइन घूमे और इसके अंदर जो जनरेटर है वह क्या करे, मूव करे और एनर्जी प्रोड्यूस करे। दूसरी बात करें, डेनमार्क को पवनों का देश कहा जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा पवन ऊर्जा वहीं उत्पादित की जाती है, यानी कि वहाँ का लगभग 24 से 25 प्रतिशत जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वह Wind Energy से ही होती है। अब थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं Solar Energy के ऊपर, यानी कि सौर ऊर्जा के ऊपर। देखिए, सूर्य से जो एनर्जी प्राप्त होती है उसे ही हम क्या बोलते हैं, Solar Energy कहते हैं, यानी सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा को सौर ऊर्जा के नाम से जाना जाता है। अब अगर हम बात करें पृथ्वी पर ऊर्जा का सर्वोत्तम स्रोत क्या है, तो वो सूर्य है, या यूँ कह लें सौर ऊर्जा है। देखिए, हम भारत देश में रहते हैं, तो भारत देश में अगर ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए, अगर एग्जामिनेशन में इस तरह से पूछा जाए कि भारत में ऊर्जा का सर्वोत्तम स्रोत क्या है, है ना, तो हम इसे तापीय ईंधन देंगे। क्या आंसर देंगे, तापीय ईंधन। और यदि आप बिहार राज्य से बिलोंग करते हैं तो यहाँ भी तापीय ईंधन ही है, ठीक है। लेकिन अगर ओवरऑल की बात करें तो सभी, यानी कि पूरी दुनिया में सौर ऊर्जा ही क्या है, ऊर्जा का सर्वोत्तम स्रोत है, है ना। और अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का भी स्थापना किया गया है इस बार, जिसका मुख्यालय आपका इंडिया के गुरुग्राम में ही है, ठीक है। यानी कि गुड़गांव पहले था और उसका नया नाम गुरुग्राम कर दिया गया है। तो हम बात कर रहे थे Solar Energy का। तो सूर्य से जितने भी एनर्जी प्राप्त होती है उसे हम किस नाम से जानते हैं, Solar Energy के नाम से जानते हैं। अब देखिए सूर्य ऊर्जा में यानी कि सूर्य में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है। तो देखिए सूर्य में जो ऊर्जा का मुख्य स्रोत है वह नाभिकीय संलयन है, यानी कि हाइड्रोजनों के नाभिकीय संलयन से क्या होता है, वहाँ एनर्जी रिलीज होती है। अब हम बात कर लेंगे सूर्य के नाभिक में कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं, यानी यूँ कह लें कि सूर्य में कौन-कौन से तत्व प्रमुखता से पाए जाते हैं। तो सूर्य में हाइड्रोजन और हीलियम जो है वह प्रमुखता से पाए जाने वाला तत्व है, ठीक है। और हाइड्रोजन के ही नाभिकीय संलयन के कारण एनर्जी प्रोड्यूस होती है सनलाइट से, ठीक है। अब देखिए सन से सनलाइट जो आती है तो उसमें अल्ट्रावायलेट रेज भी होती है। तो अल्ट्रावायलेट रेज से प्रोटेक्ट करने के लिए हमारा एक स्फीयर है जिसे हम लोग ओजोन स्फीयर बोलते हैं, यानी यूँ कह लें ओजोन परत कह लें, है ना। ओजोन परत होता है जो हमें क्या करता है, अल्ट्रावायलेट रेज से सुरक्षा प्रदान करती है, जो विभिन्न प्रकार के उत्परिवर्तन को जन्म देता है हमारे शरीर के ऊपर। आगे बात कर लें कि एक ईंधन है हाइड्रोजन, जिसे भविष्य का ईंधन कहा जाता है, चूँकि यह काफ़ी ज्वलनशील है, है ना। और हम जितने भी अभी एनर्जी का यूज़ करते हैं, चाहे पेट्रोलियम हो चाहे जो भी चीज़ें हैं, वो क्या है, समाप्त होने वाले ईंधन है, यानी कह कह लें कि अनवीकरणीय संसाधन है, जिसका उपयोग यदि हम ज़्यादातर करेंगे तो वह ख़त्म हो। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेक्शन आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट रहा होगा। तो यदि फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आगे भी मैं और वीडियो टेंथ क्लास से रिलेटेड डालता रहूँगा, चाहे जो भी सब्जेक्ट से हो। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, पढ़ते रहिए।